Welcome back, स्वागत है आपको अपने YouTube channel TECHNICAL WASIM। आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप अपना इंडियन एयरफोर्स का जो ऑनलाइन फॉर्म है वो अप्लाई कैसे करोगे, जो कि अग्निपथ जो न्यू स्कीम है उसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर वन है वो आउट हो गया है। तो आपका जो रजिस्ट्रेशन का डेट है वो 24 जून 2022 से 5 जुलाई 2022 तक ओपन रहेगा। तो आज की वीडियो में मैं आपको step by step full process दिखाने वाला हूं कि आप अपना जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो फिल कैसे करोगे। तो सबसे पहले आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन या पीसी के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा Agnipath V A Y U C D A C dot in. ये सर्च करने के बाद या आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करने के बाद आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे। तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना होगा। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे न्यू यूज़र रजिस्टर पे क्लिक करना होगा। न्यू यूज़र रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा कैंडिडेट नेम, उसके बाद फिल करना होगा पेरेंट्स नेम, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी होगी, उसके बाद आपको नेशनलिटी सेलेक्ट करनी होगी। नेशनलिटी सेलेक्ट करने के बाद आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। यहाँ पे आपको फिल करना है ईमेल आईडी ओटीपी और यहाँ पे आपको फिल करना है जो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करना है अपना कैप्चा। कैप्चा फिल करने के बाद आपको साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा are you sure you want to submit the details, तो आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको दिखाएगा congratulation your details has been successfully registered with us. तो आपके जो ईमेल आईडी पे है वो जनरेटेड पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा और आपको अपनी ईमेल आईडी पे पासवर्ड मिल जाएगा। उसके बाद आपको ओके कर देना है। अपनी जो रजिस्ट्रेशन है, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड फिल करना है। ईमेल आईडी और पासवर्ड फिल करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। तो आप को जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे तो उस टाइम आपके ईमेल आईडी पे आपको पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा। उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी पे चेक करना है कि आपका जो पासवर्ड है वो आपके ईमेल आईडी पे सेंड कर दिया जाएगा। उसके बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली लॉग इन हो जाओगे। उसके बाद आपको ऑप्शन आ रहा है कि आप अपने पासवर्ड को जो है रीसेट करोगे और चेंज करोगे। तो यहाँ पे आप अपना जो न्यू पासवर्ड है जो आप रखना चाहते हो वो यहाँ पे आपको एंटर करना है। अपना पासवर्ड डालने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा सक्सेसफुली पासवर्ड रीसेट, तो आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको फिर से दोबारा ईमेल आईडी और जो आपने न्यू पासवर्ड रखा है वो डाल के लॉगिन कर देना है। ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस पे क्लिक करना है। इंस्ट्रक्शंस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाया गया है कि आपका जो क्वालिफिकेशन है वो टेन प्लस टू होना चाहिए विद फिजिक्स, मैथ और इंग्लिश। तो इसमें अगर आप टेन प्लस टू हो विद मैथ, फिजिक्स और इसके साथ, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे I have read the instruction carefully इस पे क्लिक करना है। उसके बाद कंटिन्यू टू रजिस्ट्रेशन स्टेप पे क्लिक करना है। यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक्सेप्ट डिस्क्लेमर पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपका जो नेम है और जो पेरेंट्स नेम है वो ऑटो फिल रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ से अपनी टेंथ की जो मार्कशीट है वो अपलोड करनी है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको दिखा रहा है are you serving Indian air force और सिविलियन, तो आप अगर पहले से ही जॉब कर रहे हो इंडियन एयरफोर्स में तो आप यहाँ पे ये सिलेक्ट कर देंगे। अगर आप सिविलियन हो तो आपको यहाँ पे सिविलियन पे क्लिक करना है। सिविलियन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपका जो मार्कशीट का साइज है वो 10 से 50 के बी रहने वाला है। मार्कशीट अपलोड करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा personal details save it successfully, तो आपको इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है। अगर आप टेन प्लस टू हो फिजिक्स, मैथ और इंग्लिश के साथ तो आपको इस पे क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद आपको दिखा रहा है have you declared pass in ten plus two examination with fifty percent marks, तो आपको यहाँ पे यस कर देना, क्योंकि अगर 50% मार्क्स आपको ट्वेल्थ में नहीं है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो। तो इस पे यस पे क्लिक करना है। यस पे क्लिक करने के बाद आपको दिखा रहे हैं have you declared pass in physics math subject, तो आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना है। यस पे क्लिक करने के बाद आपको दिखा रहा है कि आप किस, किस ग्रुप के लिए अप्लाई करोगे, तो आपको सिलेक्ट करना है कि आपका कौन सा ग्रुप है, साइंस सब्जेक्ट है, both science and other science subject. तो आपको यहाँ पे जो भी आपकी मर्जी है आपको अपनी मर्जी के साथ सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना बोर्ड सेलेक्ट करना है। बोर्ड सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी ग्रॉस परसेंटेज सेलेक्ट करनी है। ग्रॉस परसेंटेज सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी टेन प्लस टू की जो ओरिजिनल मार्कशीट है वो अपलोड करनी है। अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी इंग्लिश की जो परसेंटेज है वो एंटर करनी है। उसके बाद आपको मैथ की जो परसेंटेज है वो यहाँ पे फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे फिजिक्स की परसेंटेज फिल करनी है। उसके बाद आपको दिखा रहा है कि आपके जो एडिशनल मार्कशीट है कोई उसके अदर सब्जेक्ट्स है, तो आपको यहाँ पे यस या नो करना है। यस या नो करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा qualification details save it successfully. उसके बाद आपकी जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स है वो सेव हो जाएगी। उसके बाद दिखा रहा है आपको कि आप जो एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर है, तो आप अगर हैं तो आपको यस करना है, अगर नहीं है तो आपको नो करना है। उसके बाद अगर आप जो रिटायर्ड सर्विंग सन हो एयरफोर्स में, तो आपको यहाँ से अपनी मर्जी से यस या नो करना है। उसके बाद आपको दिखाएगा कि आप कहीं से डिस्चार्ज हो, इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी, तो आपको यस या नो करना है। तो उसके बाद आपको जो आपकी मर्जी है यस या नो सेलेक्ट कर देना है। यस या नो सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन मोड सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी हाइट सेलेक्ट करनी है, चेस्ट सेलेक्ट करनी है जो भी आपकी होगी। उसके बाद आपको वेस्ट साइज सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका जो शूज साइज है वो सेलेक्ट करना है। सारी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा additional details save it successfully. उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो परमानेंट एड्रेस है वो सिलेक्ट करना है। आपका यहाँ पे आपको अपना हाउस नंबर सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कंट्री सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट या यूटी सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट। उसके बाद आपको यहाँ पे तहसील नेम एंटर करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे विलेज सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे post office, postation address fill करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा कम्युनिकेशन डिटेल सेव्ड सक्सेसफुली। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सिग्नेचर अपलोड करनी है और उसके बाद आपका जो लेफ्ट हैंड थंब इम्प्रेशन है वो अपलोड करना है। आपका जो पासपोर्ट साइज फोटो है उसका साइज 10 से 50 के बी रहने वाला है। उसके बाद सिग्नेचर का भी सेम साइज 10 से 50 के बी रहने वाला है। उसके बाद आपका जो left hand thumb impression image होगा उसका भी साइज 10 से 50 के बी रहने वाला है। अपना फोटो, सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन अपलोड करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको टिक सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लेस एंटर करनी है जहाँ से आप अपना जो ऑनलाइन फॉर्म है वो फिल कर रहे हैं। अपना प्लेस फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा photo and signature details save it successfully. उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी जो सिटी है वो सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे 5 सिटीज प्रेफरेंस सेलेक्ट करने हैं। आपको जो भी मर्जी होगी अपनी चॉइस के हिसाब से यहाँ पे 5 प्रेफरेंस सिटी सेलेक्ट करनी होगी आपको। जैसे कि मैं पहले यहाँ पे अगरतला सेलेक्ट करता हूँ, उसके बाद दूसरी सिटी में बेंगलोर सेलेक्ट करता हूँ। आपको अपनी चॉइस के हिसाब से अपना जो सिटी प्रेफरेंस है वो सिलेक्ट करना होगा। 5 सिटी प्रेफरेंस सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सेव सिटी प्रेफरेंस पे क्लिक करना है। सेव सिटी प्रेफरेंस पे क्लिक करने के बाद सिलेक्टेड सिटी प्रेफरेंस आपको दिखाएगा अलॉटेड। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे फिर अपने जो 7 ACS प्रेफरेंस है वो सिलेक्ट करने होंगे। आपको अपनी चॉइस के हिसाब से अपने साथ जो ACS प्रेफरेंस है वो सिलेक्ट करने होंगे। 7 ASC प्रेफरेंस सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव ASC प्रेफरेंस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा सिलेक्टेड SC प्रेफरेंस अलॉटेड। उसके बाद आपको ASC प्रेफरेंस सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाया गया है कि आपको उसके बाद होम बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको टॉप राइट कॉर्नर यानी यहाँ पे आपको आना होगा। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे होम पे क्लिक करना है। होम पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अब जो थर्ड स्टेप है आपका वो मेक पेमेंट पे है और आपको यहाँ पे अपनी पेमेंट कर देनी है। पेमेंट करने के बाद आपको यहाँ से अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फोर्थ स्टेप पे आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो निकाल सकते हो। तो पहले आपको दिखाते हैं कि आप अपनी पेमेंट कैसे करोगे। तो आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपको अपनी सारी डिटेल्स चेक करनी होगी। सारे डिटेल्स चेक करने के बाद आपको यहाँ पे टिक करना होगा this information provided by me is true. तो उसके बाद आपको कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक करना होगा। कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आप अपनी जो पेमेंट है वो यहाँ से credit card, debit card, net banking, UPI, जिससे भी आपके पास जो भी पेमेंट अवेलेबल होगी आप उससे पेमेंट कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पेमेंट मोड सेलेक्ट करना है। पेमेंट मोड सेलेक्ट करने के बाद आप अपनी जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट कर दोगे। उसके बाद आपको बैक आ जाना है होम पे। होम पे आने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्रीव्यू प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे। तो आप अपने जो एप्लीकेशन फॉर्म को है यहाँ से प्रिंट कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे प्रीव्यू एंड प्रिंट पे क्लिक करना है, तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो प्रिंट हो जाएगा। और ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी वीडियो, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू.